Hey friends, welcome back my channel Stree struggle. कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मेरे व्लॉग की शुरुआत हो रही है किचन के साथ ही, और यहाँ पर मैं कर रही हूँ लंच ब्रेकफास्ट की तैयारी। और लंच में मैं आज बनाऊँगी टमाटर प्याज की सब्ज़ी, क्योंकि आज घर पर कोई सब्ज़ी भी नहीं थी और मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या बनाऊँ। तो फिर मैंने सोचा चलो टमाटर प्याज को मिक्स करके ही जो है सब्ज़ी बना दी जाए। तो इस तरीके से कौन-कौन एडजस्ट करता है जब कोई घर पर नहीं होती है सब्ज़ी अवेलेबल, तो मुझे जो है ज़रूर बताना कमेंट्स करके। तो यहाँ पर केवल जो है जीरे में मैं उसका तड़का लगा दूँगी। और मैं जब ये वॉइस ओवर कर रही हूँ ना, तो बाहर बच्चे जो है बहुत ज़्यादा शोर मचा रहे हैं, बच्चे खेल रहे हैं। टाइम हो चुका है शाम के सात बजे का और सारी आवाज़ जो है आप लोगों को सुनाई भी दे रही होगी, तो प्लीज़ माइंड मत करना। कभी-कभी हम जीवन में ना इतनी ज़्यादा उम्मीदें जो है दूसरों से पाल लेते हैं, बहुत ज़्यादा, ये कहिए कि हद से ज़्यादा ही हम उम्मीद रखते हैं कि सामने वाला बंदा जो है हमारी उम्मीद को पूरा करेगा, या ये कहिए कि हमारी उम्मीद पर खरा उतरेगा। पर नहीं, किसी से भी हद से ज़्यादा उम्मीद मत रखना, क्योंकि लोग आपको उतना महत्व नहीं देते जितना आप समझ लेते हो। आप उन इंसानों के पीछे अपनी पूरी ज़िंदगी दांव पर लगा देते हो जिन्हें आपके होने या ना होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उन्हें आपकी कोई कदर ही नहीं होती, आपकी कोई टेंशन ही नहीं है। ये रिश्ते नाते तो सिर्फ एक दिखावा है, क्योंकि जो सच्चे और अच्छे रिश्ते होते हैं ना, वो हमेशा एक दूसरे का सहारा बनते हैं, एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, क्योंकि उनको पता है जितनी ज़रूरत उनको आपकी है उतनी ही आपको भी आपको भी उनकी ज़रूरत है। तो वो एक दूसरे के सुख दुख में हमेशा साथ देते हैं, क्योंकि जो सच्चे रिश्ते होते हैं ना, वे एक दूसरे की फीलिंग को समझते हैं। लेकिन अब ऐसा बहुत ही कम होता है, या ये कहिए कि बहुत ही कम फैमिली में ऐसा होता है। ज़्यादातर लोग जो है अपने मतलब निकालने के लिए ही बात करते हैं, या ये कहिए कि अपने मतलब को निकालने के लिए ही रिश्ते बनाते हैं। जब तक आप चुप रहकर उनके काम निकालते हैं, उनकी उल्टी सीधी बातों को सुनकर चुप रहते हैं, उन्हें सहन करते हैं, तब तक ही आप उनके लिए सही हैं। जिस दिन आपने उनको सही गलत का रास्ता दिखा दिया, आपने सामने से बोल दिया कि आप जो कर रहे हो ये गलत है, तो आज इंसान एक मिनट में रिश्ते ख़त्म कर देता है। फिर आप उस दोराहे पर आकर खड़े हो जाते हो कि आप ना इधर जा सकते हो ना ही उधर जा सकते हो, और आपको दुख भी बहुत होता है, क्योंकि जिनके लिए आपने अपनी पूरी लाइफ की परवाह नहीं की, या ये कहिए कि आपने पूरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी उनकी खुशियों के लिए, ताकि वे खुश रहे, उनको तकलीफ़ ना हो, उनको कोई परेशानी ना हो, वे हर्ट ना हो। इसलिए इसलिए आप सब, उसमें मैं भी आती हूँ, हम सब जो है चुपचाप बातें सुनते रहते हैं और बस इसी तरीके से कि चलो कोई बात नहीं, हमें यही रहता है ना कि घर में शांति बनी रहे किसी तरीके से और आपस में मन मुटाव ना हो, ये सारी चीज़ें जो है चलती रहती है।
और ऐसे ही करते करते न जाने कितने साल महीने इस तरीके से बीत जाते हैं और हम लोग जो है बस रिश्ते बचाने के चक्कर में कभी कुछ नहीं बोलते और बस अपने ऊपर भी कोई स्टैंड नहीं लेते, या ये कहिए कि अपनी लाइफ के बारे में कभी कुछ नहीं सोचते। और लास्ट में मिलता है क्या आपको? वही सिर्फ दुख, तकलीफ़ और इसके सिवा कुछ नहीं। क्योंकि जब लोगों को आपकी ज़रूरत होती है तब लोग आपका साथ छोड़ देते हैं। उस मोड़ पर लाकर आप लोग को खड़ा कर देंगे कि जहाँ पर आपको कोई भी रास्ता सामने से दिखाई नहीं देगा, बस आप अकेले और अकेले ही रह जाओगे। इसलिए स्टार्टिंग से ही किसी से हद से ज़्यादा लगाव व उम्मीद बिल्कुल मत रखना, क्योंकि आज के इस समाज में कोई भी आपकी उम्मीदों पर खरा नहीं उतरेगा। सबको अपना मतलब निकालना है, सब मतलब से बात करते हैं, मतलब ख़त्म होते ही रिश्ते ख़त्म कर देते हैं। अब जी लिए सबके लिए, अब जीना है अपने लिए, अपने सपनों के लिए। अपने आप को दोबारा से ज़िंदा करो, अपनी लाइफ के लिए स्टैंड लो, सही डिसीजन लो, अपनी लाइफ पर काम करो। ऐसा नहीं है अब नहीं कर सकते, हर नई शुरुआत कभी भी की जा सकती है, बस जज्बा और हौसला होना चाहिए। और वैसे भी कहते हैं ना, जब जागो तभी सवेरा। आज से आपको, आज से आपके सवेरे की शुरुआत हो चुकी है, आपके सपनों की शुरुआत हो चुकी है, उस पर काम करना शुरू करिए। कब तक मरते रहोगे दूसरों के लिए, अब जीना है खुद के लिए। तो खुद को जिंदा करो, क्योंकि इतने समय बाद हम एक जिंदा लाश की तरह हो जाते हैं जिसे कुछ भी समझ नहीं आता क्या करें। सिर्फ दिमाग में टेंशन ही टेंशन रहती है, रास्ते दिखाई नहीं देते, चारों ओर से रास्ते बंद हो जाते हैं। और वैसे भी आपने अपना पूरा जीवन दूसरों के लिए बिता दिया, दूसरों की खुशियों के लिए बिता दिया, फिर आपको मिला ही क्या? एक बार इस बारे में ज़रूर सोचना कि आपने अपनी लाइफ में क्या अचीव किया है, क्या पाया है। कुछ भी नहीं। तो फिर अपने ऊपर, अपना समय अपने ऊपर खर्च करके देखो और फिर देखो कि आपको क्या मिलता है। ऐसी बात नहीं, आप अपने समय को अच्छे से यूज करोगे, अपने ऊपर करोगे, यानी कि अपने फ्यूचर के बारे में सोचोगे, अपनी ज़िंदगी के बारे में सोचोगे कि अब मुझे कैसे रहना है, अपना लाइफ स्टाइल कैसा बनाना है, या आने वाला फ्यूचर मुझे अपना किस तरीके से सिक्योर करना है, तो आपको ज़रूर कुछ ना कुछ हासिल होगा। लेकिन जिन लोगों के लिए आप अपना समय बर्बाद करके आ चुके हो, उन लोगों के कारण आपको मिला ही क्या, सिर्फ खाली हाथ लौटना पड़ा और ऐसे दोराहे पर जहां उन्होंने आपका साथ छोड़ दिया। और हाँ, जो भी काम करना है वो बिल्कुल एकदम शांत मन के साथ करना है, यानी कि अपने माइंड को शांत रखना है और एकदम सुकून के साथ करना है। जो आपके साथ हो चुका वो सब कुछ भूल जाना है, क्योंकि वे बातें सिर्फ आपको टॉर्चर ही करेंगी, आपको हर्ट करेंगी, सिर्फ आपको दुख ही देंगी, इसके अलावा कुछ भी नहीं होने वाला है। इतनी मुश्किल से यार एक बार जीवन मिलता है, ये मनुष्य जीवन, अगला जन्म हमें पता नहीं कब मिलेगा, कैसे मिलेगा। कहते हैं ना, चौरासी लाख योनियों में निकलकर तब जाकर हमें मनुष्य जीवन प्राप्त होता है। और इस जीवन में भी हमने अपने मन का और अपने लिए ना किया हमेशा बस दूसरों की भलाई के लिए, दूसरों की खुशियों के लिए। मैं ये यहाँ पर बिल्कुल नहीं कहूँगी कि आपको दूसरों की भलाई नहीं करनी चाहिए, बिल्कुल करनी चाहिए। अगर किसी को ज़रूरत है, कोई भी गरीब इंसान है या किसी तरीके को भी तरीके से वो हेल्पलेस है, तो हमें उसकी हेल्प ज़रूर करनी चाहिए। लेकिन जिन लोगों के लिए हम सब कुछ कर रहे हैं उन्हें हमारी फिर भी परवाह नहीं, तो कब तक हम उनके लिए करेंगे? अब अपने लिए हमें करना है। अगला जन्म किसने देखा है? किसी भी ने भी नहीं। हमें क्या याद होगा? कुछ भी नहीं। तो जो भी करना है इसी में ही करना है। तो अभी बहुत कम समय में, कम समय बचा है, क्योंकि समय किसी के पास नहीं होता और समय की जो वैल्यू है वो आप सब भी जानते हो, हम भी जानते हैं। एक बार निकल गया तो कभी वापस लौट कर नहीं आता। इसलिए इस समय का कुछ तो अच्छा यूज करो जो आपके काम आ सके।